कल से Uttarakhand विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने वाला है। आज होगी कार्य मंत्रणा समिति की बैठक। कार्य मंत्रणा के बाद सर्वदलीय बैठक भी होगी। सदन को सुचारू रूप से चलाने पर रणनीति बनेगी। आपको बता दें, आज गैरसैंण में भाजपा विधानमंडल दल की बैठक होने वाली है। बैठक में cm dhami भी शामिल होंगे। Congress विधायक दल की बैठक आज ही होने वाली है। तो आज बैठकों का दौर है। भाजपा विधानमंडल दल की बैठक होगी। साथ ही साथ आपको बता दें, कार्य मंत्रणा के बाद सर्वदलीय बैठक होगी। सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए आज रणनीति बनने वाली है। भाजपा और Congress विधान मंडल दल की पूरी बैठक होने वाली है। तो कल से Uttarakhand विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने वाला है और इसी को लेकर कार्य मंत्रणा समिति की बैठक है। कार्य मंत्रणा के बाद सर्वदलीय बैठक होगी। सदन को सुचारू रूप से चलाने पर रणनीति तैयार होगी। और पंकज राणा हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पंकज, कल से विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने वाला है, आज क्या कुछ होने वाला है?
बिल्कुल अर्चा, देखिए विधानसभा के सत्र की तैयारी शुरू हो गई है और विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूरी जी देखिए गार्ड ऑफ ऑनर उनको दिया जा रहा है, हमारे साथ जुड़ेंगी अभी और तमाम जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई हैं। कल ही सड़क मार्ग से ऋतु खंडूरी जी यहाँ पहुँच गई थी और शाम को उन्होंने पूरे भराड़ीसैंण भवन का एक एक कक्षा निरीक्षण किया है, पूरी जानकारी को परखा है, तमाम चीज़ों को देखा है, क्योंकि अध्यक्ष बनने के बाद खुद उनका ये पहला सत्र हो रहा है और अब हवन करने भी जा रही हैं। हम कल पहुँचे सड़क मार्ग से, किस तरह की व्यवस्थाएं देखी?
सारी व्यवस्थाएं देखी, सड़क की क्या स्थिति है उसको देखा, उसके बाद कमरों का निरीक्षण किया, मंत्रियों का, सीएम साहब का, गवर्नर साहब का, अफसरों का, कि किस तरह की व्यवस्था है, ठीक ठाक है कि नहीं है। तो इस तरह से मैंने सारे आ, पहले बिल्डिंग्स का निरीक्षण किया, फिर सत्र भी सदन में गई थी, वहाँ हमने कुछ एक छोटा सा प्रयास किया है कि जो आवाज़ वहाँ बहुत ज़्यादा गूंजती थी उसको कुछ हम कम करें, तो उसको भी कल टेस्ट करने गई थी, काफ़ी इम्प्रूवमेंट मुझे लगा है। आ, उसके अलावा खान पान किस तरह से रहेगा उस पर भी एक छोटी सी मैंने यहाँ बैठक ली कि किस तरह से खाना होगा। आ, फिर डी एम और एस पी और सी डी ओ भी आए थे और उनसे भी ये बात हुई है कि आ, समूहों को हम किस तरह से अपने साथ इस आ, सत्र में इस बार जोड़ सकते हैं, चमोली के जितने भी आ, समूह हैं। आ, तो कल मेरा शाम का दिन यही कार्य दिनचर्या रहा।
अभी क्या शेड्यूल है और क्या हमने सत्र के शेड्यूल तय किया गया, किस तरह से रहने वाला है कल से?
देखिए, आज तो गवर्नर साहब आने वाले हैं, कुछ ही देर में वो पधारेंगे। उसके बाद कार्य मंत्रणा की बैठक होती है, सर्वदलीय बैठक होती है और कल आप सब जानते हैं कि गवर्नर साहब का अभिभाषण है। उसके बाद कार्य मंत्रणा में जो भी निर्णय होगा आगे उस पर फिर बताएंगे आपको।
क्योंकि तमाम विधायक भी पहुंचने वाले हैं, तो एक मैसेज क्या है उनका, क्योंकि सत्र की कार्रवाई अगर बाधित होती है तो जो मुद्दे हैं वो नहीं उठ पाते, क्या मैसेज आप उनको दें?
देखिए, इस बार करीबन छह सौ सवाल आए, पाँच सौ निन्यानवे सवाल आए हैं।
और सभी विधायकों ने अपनी बातों को क्वेश्चंस के माध्यम से, याचिकाओं के माध्यम से सदन में लाए हैं। और मैं निवेदन करना चाहूँगी सभी विधायकों को कि गरिमापूर्ण तरीके से सौहार्द के माहौल में अपने प्रश्नों को रखें, अपने बातों को रखें, ताकि जो अपेक्षा उनके क्षेत्रवासी करते हैं कि उन सवालों का जवाब मिले, अच्छी डिबेट वो लोग देखें, वो सदन में हो पाए।
क्योंकि अध्यक्ष बनने के बाद आपका भी पहला सत्र भराड़ीसैंण में हो, आपका भावनात्मक लगाव भी है, तो अभी कितना तैयार है आप और कैसा आपको फील?
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, अच्छा लग रहा है कि मैं हम लोग गराड़ी भराड़ीसैंण पहुँचे हैं। इम्पोर्टेंट सत्र है, गवर्नर साहब का अभिभाषण है, बजट है, तो मुझे खुशी है कि हम लोग बजट सत्र इस बार हम गैरसैंण में कर रहे हैं।
तो पूरी तैयारी हो चुकी है।
जी, विधानसभा सचिवालय हमेशा से मजबूती से काम करता है और पूरी तरह से मुस्तैद और तैयार है।
तो देखिए हर साहब पूरी तरह से तैयार है। विधानसभा अध्यक्ष जी ने पूरी बात हमारे सामने रख दी है और अभी हवन करने वो जा रही हैं, क्योंकि अध्यक्ष बनने के बाद हर साहब उनका भी ये पहला सत्र हो रहा है और यहाँ पहले हवन की शुरुआत से वो यहाँ पर तमाम चीज़ें रखने वाली हैं। सभी विधायकों को भी उन्होंने मैसेज दिया है कि विधायक आएँ, अपने क्षेत्र की समस्याओं को यहाँ रखें, परखें और देखें किस तरह से सदन आगे चलना है और तमाम जो मुद्दे हैं वो किस तरह से रखे जाने हैं। थोड़ी देर बाद ही राज्यपाल यहाँ पहुँच जाएंगे और उनका स्वागत भी करेंगी। मुख्यमंत्री pushkarsingh dhami लगभग डेढ़ बजे करीब यहाँ पहुंचेंगे और आगे की जो कार्रवाई है वो शुरू की जाएगी। आज विधानमंडल दल की बैठक होनी है, उसके साथ साथ ही Congress के जो विधानमंडल दल की बैठक है वो भी होनी है, कार्य मंत्रालय की बैठक होनी है और सर्वदलीय बैठक होनी है। तो आज ये तीन चार एजेंडे विधानसभा सत्र के रहने वाले हैं जिनको लेकर सभी तैयारी की जा रही है। जी
पंकज, विधानसभा सत्र के पहले दिन Congress भी घेराव की तैयारी में है, प्रदर्शन करने की तैयारी में, ऐसे में bjp कितनी तैयार?
देखिए, Congress का कल प्रदर्शन होने वाला है और पूरी तरह से जो बैरिकेडिंग है विधानसभा भवन के आसपास वो लगा दी गई हैं और तमाम जो व्यवस्थाएं हैं वो कर ली गई हैं। थोड़ी देर बाद देर बाद पुलिस की ब्रीफिंग होने वाली है, डी आई जी इसमें एक ब्रीफिंग करेंगे और सभी को निर्देश देंगे कि किस तरह से जो अब अगर आंदोलन के लोग यहाँ आते हैं तो कैसे उन्हें रोकना है, किस तरह से व्यवस्थाएं करनी है, तो सभी व्यवस्थाएं कर ली हैं। Congress का प्रदर्शन रहने वाला है। भाजपा ने अपनी अलग तैयारी की है क्योंकि भाजपा का जो पूरी जो विधानमंडल दल की बैठक है वो शाम को होगी। मंत्रियों को भी मंत्रियों को भी निर्देशित किया जाएगा, मंत्रियों को भी कहा जाएगा कि वो पूरी तरह से अपने सवालों को तैयार करके लाएं, जवाब बिल्कुल बेहतर तरीके से दें, क्योंकि बजट सत्र में कई महत्वपूर्ण सवाल लगाए जाने और जिस तरह से विधानसभा अध्यक्ष जी ने बताया है कि तकरीबन छह सौ से ज़्यादा विधायकों के सवाल आ चुके हैं, तो अब ये देखना होगा कि मंत्रियों का होमवर्क कितना है, कितने होमवर्क के साथ वो विधानसभा के अंदर बैठते हैं।
जी बिल्कुल
ये तमाम चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण रहने वाली हैं।
बिल्कुल पंकज, तो देखा जाए तो सुरक्षा के मद्देनजर सभी व्यवस्थाएं चाक चौबंद कर ली गई।
जी
बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।